आहार श्रृंखला, जिसे हम खाद्य श्रृंखला भी कहते हैं, फूड चेन, क्या होती है आहार श्रृंखला? हमें पता है कि जो हमारी प्रकृति में जो जीव होते हैं वो एक दूसरे का आहार करते हैं, मतलब एक दूसरे को क्या करते हैं, खाते हैं। तो फिर आहार श्रृंखला क्या हुई कि जैसे मान लीजिए एक घास का मैदान है, तो उस घास के मैदान में हरे पौधों को टिड्डा खाता है, टिड्डे को मेंढक, मेंढक को सांप और सांप को चील अपना आहार बना लेती है। तो ये घास के मैदान की एक क्या हो गई, आहार श्रृंखला हो गई। मतलब क्या हुआ कि जो विभिन्न जैविक स्तर है उसमें उन स्तरों पर भाग लेने वाले जो जीवों की श्रृंखला है कि कौन उत्पादक है, ये उपभोक्ता हैं, तो ये जो जीवों की श्रृंखला बनी है, जैसे हरे पौधे उत्पादक हैं और ये सारे क्या हैं, उपभोक्ता हैं। तो विभिन्न जैविक स्तर पर भाग लेने वाली जीवों की जो श्रृंखला है इसे हम आहार श्रृंखला या खाद्य श्रृंखला कहते हैं। इसका एक सरल उदाहरण अगर आप लेना चाहें जंगल की एक आहार श्रृंखला, तो हरे पौधे जिनको हिरण खाता है और हिरण को शेर खाता है, तो ये एक सरल आहार श्रृंखला हो सकती है। अब इसके बाद में हम बात करेंगे कि आहार जाल क्या होता है, मतलब खाद्य जाल क्या होता है, food webs क्या होती है। जैसे ये तो आहार श्रृंखला हो गई, अब आहार जाल क्या है, है ना। तो आहार जाल में क्या होगा, देखिए यहाँ पर इस चित्र को समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे हम यहाँ अभी बात कर रहे थे ये घास के मैदान की आहार श्रृंखला की, तो मैंने यहाँ इसको बनाया है कि हरे पौधों को टिड्डा खाता है, टिड्डे को मेंढक, मेंढक को सांप और सांप को क्या है, चील खा जाती है। तो ये एक क्या है, आहार श्रृंखला है, ठीक है ना। ये देखिए रेड से मैंने इसको दर्शाया है, तो ये आहार श्रृंखला है। लेकिन हरे पौधों को या वनस्पति को कौन खाता है, चूहा, और चूहे को सीधे कौन खा जाती है, चील। तो ये भी एक आहार श्रृंखला है, है ना। अब ये देखिए हरे पौधों को खरगोश ने खाया या वनस्पति को खरगोश ने खाया और खरगोश को चील ने खा लिया, तो ये भी क्या हो गई एक, ये भी एक आहार श्रृंखला हो गई, ठीक है। अब देखिए कुछ सीधी आहार श्रृंखलाएं भी है, जैसे हरे पौधों को टिड्डे ने खाया और टिड्डे को चील ने खा लिया, है ना, या मेंढक को किसने खा लिया, चील ने खा लिया। तो इस तरह से हम एक बात जो देख रहे हैं कि हरे पौधों को चूहों ने खाया, चूहों को सांप ने खाया और सांप को किसने खाया, चील ने। तो हमें यह दिखाई दे रहा है कि ये बहुत सारी आहार श्रृंखलाएं हैं और ये आहार श्रृंखलाओं का एक बड़ा जाल सा बन गया है। तो हम इसे क्या कह रहे हैं कि ये आहार जाल है। मतलब हम जो बात समझे वो ये है कि जो एक जीव होता है वो दो या अधिक प्रकार के जीवों के द्वारा खाया जाता है। जैसे चूहा चील के द्वारा भी खा लिया जाता है और सांप के द्वारा भी खा लिया जाता है, ठीक है। और ये स्वयं भी जो है क्या करते हैं, जरूरत पड़ने पर अनेक जीवों को खाते हैं। जैसे मेंढक को कौन खा रहा है, चील खा रही है और मेंढक को सांप खा रहा है, है ना। लेकिन मेंढक टिड्डे को खा रहा है।
तो ये स्वयं भी क्या करते हैं, अनेक जीवों को खाते हैं। तो इस प्रकार जो एक आहार श्रृंखला के जीवधारियों का जो संबंध होता है वो अन्य आहार श्रृंखला के जीवधारियों से हो जाता है। जैसे एक आहार श्रृंखला का जीवधारी मेंढक है, एक दूसरी आहार श्रृंखला के जीवधारी से भी इसका, जैसे चूहा ले लीजिए आप, तो ये ये इस आहार श्रृंखला का भी सदस्य और इस आहार श्रृंखला का भी सदस्य है। तो यही जो अनेक आहार श्रृंखलाओं का जो पारस्परिक संबंध है वो पारस्परिक संबंध कहलाता है आहार जाल।